hazaribagh loksabha सीट से उम्मीदवार manish jaiswal मानते हैं कि इस बार भी मोदी का मैजिक ही चलेगा। manish jaiswal से खास बातचीत की है हमारे संपादक ब्रजेश रॉय ने।
Jharkhand में जिन लोकसभा की चर्चा है और जहां बेहद दिलचस्प मुकाबला है, उसमें एक हजारीबाग सीट भी है। भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार manish jaiswal हमारे साथ हैं। मनीष जी, किन वायदों को लेकर आप जनता के बीच इस बार जा रहे हैं? चूंकि विधायक तो ऑलरेडी आप हैं, लेकिन अब लोकसभा, केंद्र की राजनीति, हजारीबाग को केंद्र में कैसे स्थापित करेंगे, क्या वायदे लेकर जा रहे हैं?
देखिए, वायदा तो बहुत कुछ नहीं है, लेकिन जो फील्ड में हम लोगों ने देखा है अभी तक लगभग हम 1500 गांव जा चुके हैं पिछले 70 दिन में, और जो प्रॉब्लम्स हैं उसको हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया है और उस प्रॉब्लम पर काम करेंगे। पहला प्रॉब्लम है और सबसे बड़ा प्रॉब्लम इस क्षेत्र का विस्थापन है। आज तिलैया डैम बना, उसके विस्थापन को सेटल नहीं किया गया। कोनार डैम बना, उसके विस्थापित आज भी सड़क पर घूम रहे हैं। पतरातू डैम बना, उसके विस्थापित आज तक सेटल्ड नहीं है। इसके अलावा जो सीसीएल और एनटीपीसी के जो माइंस हैं, इसके विस्थापन अलग से, विस्थापित जो है वो अलग से हैं। तो विस्थापितों की समस्या हजारीबाग लोकसभा की सबसे बड़ी समस्या है। और आप समझ सकते हैं कि 1950 और 60 के बीच में ये डैम्स बने, तो 70-75 साल हो गया इनको, 70 साल से ज़्यादा ही हो गया, और आज भी इनके प्रॉब्लम को एड्रेस नहीं किया गया है। तो वो प्रायोरिटी है। दूसरा, हजारीबाग लोकसभा से बहुत सारे स्टूडेंट्स बाहर पढ़ते हैं, बहुत सारे लोग यहाँ से बाहर काम करते हैं, बॉम्बे में, दिल्ली में, अहमदाबाद में। लेकिन ट्रेनों का परिचालन, चाहे आप बड़का काना देख लीजिए, पतरातू देख लीजिए, रामगढ़ देख लीजिए, यहाँ से बहुत कम है। और हजारीबाग से तो अभी शुरू ही हुआ है, हजारीबाग और बरही, तो पैसेंजर ट्रेन्स जो है यहाँ पे, वो भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। यहाँ के लोगों को आज कोडरमा जाना पड़ता है या रांची जाना पड़ता है, इनके अपने घर पे सुविधा नहीं है। जबकि आप देखेंगे कि बोकारो रूट से बहुत सारी ट्रेनें चलती हैं, बड़का काना को क्यों इग्नोर किया गया, ये एक फैक्टर है। तीसरा है पेयजल की समस्या। अब आप बरही तिलैया डैम के एकदम मुहाने पे है, लेकिन वहाँ एक टंकी 15 साल से बन रहा है, आज भी पेयजल की समस्या वहाँ पर बहुत ज़बरदस्त तरीके से है। माइनिंग जितना एरिया है वहाँ वाटर टेबल नीचे है, माइंस के चारों तरफ जो है पानी का हाहाकार मचा हुआ है। और मांडू विधानसभा में विशेष करके सड़कों की बड़ी ज़बरदस्त सम-, समस्या है, आ, ग्रामीण सड़कों की। ये, ये ऐसे तो है सभी विधानसभा में, लेकिन मांडू में ज़्यादा है। तो ये चार प्रॉब्लम्स हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया है जो सार्वजनिक है, जिन पे काम किए जाने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, manish jaiswal जनता से जुड़े हुए रहते हैं और यही वजह है कि जनता की मूलभूत सुविधाओं की फिक्र इन्हें होती है। लेकिन मनीष जी, इस बार मुकाबला जो आपके इतर हैं, है तो प्रत्याशी कई चुनावी मैदान में, लेकिन आप मुख्य मुकाबला किससे मान रहे हैं और कितने सशक्त हैं आप?
देखिए, अगर आप देखेंगे प्रेस के नज़र से तो मुकाबला है, और प्रेस से अगर आप हट जाएंगे तो आप ज़मीन पर जब जाएंगे तो लोगों लोगों आज भी मोदी मैजिक जो है वो बढ़ चढ़ करके चल रहा है। लोगों का कहना है कि अगर डेवलपमेंट हुआ है तो लास्ट पिछले दस साल में ही हुआ है और हम लोग डेवलपमेंट के नाम पर वोट देंगे। वैसे एक गठबंधन है, इंडी गठबंधन, ये बेल और जेल वाला गठबंधन है जिसमें आधे लोग बेल पर हैं और आधे लोग जेल में हैं। तो इस गठबंधन के लोगों को जो है यहाँ पर ये लोग प्रयास कर रहे हैं जातिगत तरीके से लोगों को गोलबंद करने का, लेकिन जनता समझ चुकी है ये नेशनल एजेंडा और राष्ट्रवाद के मुद्दे पर ही वोट होगा।
बिल्कुल, राष्ट्रवाद के मुद्दे पर वोट होता है और होना भी चाहिए। क्षेत्रीय समस्याएं अपनी जगह पर हैं, लेकिन मनीष जी जानना चाहूंगा कि आपने भी चर्चा की कि यहाँ से बहुत सारे लोग दिल्ली, कलकत्ता, मुंबई, अहमदाबाद में काम करने जाते हैं, बच्चे पढ़ने भी जाते हैं, लेकिन आपका ये हब जो है यहाँ पर हायर एजुकेशन के लिए वो संभावनाएं आज भी दिखाई नहीं पड़ती हैं।
देखिए, हायर एजुकेशन जो है ना वो लेगेसी पे चलता है। अगर यहाँ मेडिकल कॉलेज हो भी तो भी लोग को अगर बाहर किसी अच्छे नाम गांव वाले मेडिकल कॉलेज में अगर होगा तो वहाँ जाना पसंद करेंगे। तो ये जो है एक नेशनल फीलिंग है और अपग्रेड, अपने आदमी अपग्रेडेशन के लिए बहुत सारे बच्चे यहाँ भी स्कूल्स हैं। अभी आपको हमको बताते हुए हर्ष होगा कि हजारीबाग के स्कूल ने एक हजारीबाग के एक बच्चे ने नेशनल टॉप किया है ट्वेल्थ सीबीएसई ये में, तो ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ के बहुत सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को बाहर भेजेंगे। वो एक नेशनल लेगेसी है कि भाई बड़े इंस्टीट्यूट है, नाम वाले इंस्टीट्यूट है, वहाँ भेजने का लोग प्रयास करते हैं। तो छोटे जो स्टेट्स हैं, कम नाम वाले जो स्टेट्स हैं, यहाँ का ये समस्या है और ये रहने वाला भी है। इसको जल्दी इसको जल्दी से ख़त्म नहीं किया जा सकता है।
आपने चर्चा भी की कि मोदी मैजिक लोगों के सिर चढ़कर बोल रहा है और एनडीए गठबंधन में भारतीय जनता पार्टी में खास तौर पे मोदी प्रधानमंत्री का चेहरा है, लेकिन इंडी गठबंधन जो है लगातार आपने कहा बेल और जेल की राजनीति कर रहे हैं, आधे जेल में है आधे बेल पर हैं, लेकिन इन तमाम परिस्थितियों में हजारीबाग की जनता आप पर विश्वास क्यों करे?
देखिए, मेरा साढ़े नौ साल का विधायक का कार्यकाल रहा है, ये काफ़ी है उनको विश्वास करने के लिए। लेकिन ये चुनाव मेरे विश्वास का नहीं है, उनको हम पर विश्वास करने का कोई बहुत आधार बनाने की जरूरत नहीं है। ये चुनाव है जो केंद्र में जो सरकार बनेगी उसको चुनने का। तो दो आइडियोलॉजीज हैं, एक में 28 लोगों का गठबंधन है, 26-28 लोगों का, जिनका प्रधानमंत्री का चेहरा नहीं है। शायद ये लोग दो-दो महीने के प्रधानमंत्री बनाएंगे तभी जाकर के शायद इनका हो पाएगा। और एक में है कि 10 साल से प्रमाणित घोषित विश्व का नेता, हजारीबाग का पूरे भारत का नेता, ये हम लोग के सामने है। तो दोनों अलायंस अपने अपने जगह पर है, लोगों को इनमें चुनना है। मेरा आना बीच में, जैसे होता है कि कमल के निशान को एक अच्छा वाहक लेकर के चल रहा है, तो कमल का निशान अपने आप में मजबूत है, वाहक भी अगर मजबूत हो तो वही जो डबल इंजन वाली बात आती है तो डबल बेनिफिट का बात यहाँ पर आएगा।
बिल्कुल सही बात है और बहुत दिलचस्प एक वाक्य manish jaiswal जी ने कहा कि कमल कमल निशान के वाहक के तौर पर आ, मैं आगे चलूंगा। और जाहिर सी बात है कि लोकसभा का चुनाव में राष्ट्रवाद का मुद्दा प्रमुखता से उसको देखा जाता है। अब विपक्ष में कोई मोदी का चेहरा नहीं है, मोदी के मुकाबले में कोई चेहरा नहीं है, लेकिन अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर 4 जून को जो परिणाम आते हैं उसका क्या कुछ तस्वीर सच कर सामने आ पाता है। कैमरा पर्सन सुरेंद्र प्रसाद के साथ ब्रजेश राय, Samachar Plus, हजारीबाग।